दोस्तों नमस्कार, स्वागत करते हैं आज के मुख्य समाचार टुडेज breaking news. मुख्य हेडलाइंस आज के संपूर्ण राज्यों से निकल कर आने वाली ताज़ा बड़ी खबरें लेकर हाजिर हो चुके हैं। हर एक बड़ी खबर आपको जानने को मिलेगी सिर्फ 10 मिनट में। गुजारिश है भाइयों और बहनों, इसीलिए वीडियो में अंतिम तक बने रहकर ताज़ा जानकारियों की पूरी खबर जरूर ले लीजिएगा। तो आज की दरअसल बेहद ही बड़ी अपडेट आ रही है। इस राज्य में स्कूलों के तुरंत बंद करने का हुआ ऐलान, स्कूलों पर लगने वाला है ताला, प्रशासन ने कर दिया है बड़ा ऐलान। जी हाँ दोस्तों, बड़ी खबर आ रही है। तत्काल रूप से स्कूलों के बंद करने का ऐलान हो चुका है। आखिरकार कहां कहां स्कूल बंद होने वाले हैं और कितने दिनों तक बंद रहेंगे, जानने के लिए अंतिम तक बने रहिए। साथ ही राशन कार्ड धारकों के लिए हुआ बड़ा ऐलान, सरकार ने जारी किया है यह नंबर। अब आपको ना मिले राशन तो इस नंबर पर करें फ़ोन। साथ ही साथ अब मात्र पचपन रुपये जमा करके भरें यह आवेदन फॉर्म, हर महीने मिलेगी छत्तीस हज़ार रुपये की पेंशन। जी हाँ, देश की केंद्र सरकार की तरफ से आम नागरिकों के लिए मात्र पचपन रुपये में आवेदन फॉर्म भरवाकर छत्तीस हज़ार रुपये दिया जा रहा है। आखिरकार कौन सा फॉर्म भरना होगा इसकी भी जानकारी देंगे। साथ ही साथ पैन कार्ड को बंद होने से बचाना है तो तुरंत करवा लें यह काम, नहीं तो दस हज़ार का लगेगा जुर्माना। यदि आपके पास भी पैन कार्ड है तो आपके लिए भी बड़ी खबर आई है। साथ ही मौसम विभाग का बड़ा ऐलान, देश के कई इलाकों में चार दिनों तक होने वाली है भारी बारिश, आंधी तूफान के साथ बिजली गिरने की भी जताई गई है आशंका। दोस्तों कई राज्यों में येलो अलर्ट जारी हो चुका है मौसम विभाग की तरफ से। आपके राज्यों, आपके शहरों के ताज़ा मौसम के हाल बताए गए हैं। तो अगर अपडेट आप भी जानना चाहते हैं तो अंतिम तक बने रहकर पूरी खबर जान लीजिएगा। साथ ही मोदी सरकार ने इकहत्तर हजार युवाओं को दी नौकरी, सौंपा गया नियुक्ति पत्र। आप भी अगर नौकरी लेना चाहते हैं तो कैसे आप भी अपना सरकारी नौकरी ले सकते हैं, आपको इसकी पूरी जानकारी बताई जाएगी। साथ ही अगली बड़ी अपडेट, बालिकाओं के खाते में आएंगे अब पंद्रह हजार रुपये, बस इस योजना में भरवा लीजिए आवेदन। जी हाँ, बालिकाओं के लिए दरअसल सरकार की तरफ से एक लाभ दिया जा रहा है। अगर आप भी बालिका हैं, आपके घर में कोई बिटिया है, कन्या है, तो सरकारों की ओर से आपको पंद्रह हज़ार रुपये मिल सकता है। इस योजना की भी पूरी जानकारी बताई जाएगी। इसके अलावा नेक्स्ट बड़ा अपडेट, मिलेगी बड़ी राहत, पाँच सौ रुपये में मिलेगा रसोई गैस सिलेंडर, फ्री बिजली के साथ साथ यह तीन नई योजनाओं की हो चुकी है शुरुआत। जी हाँ, रजिस्ट्रेशन करवाते ही आपको फ़ायदा मिल सकता है। दरअसल पाँच सौ रुपये में रसोई गैस सिलेंडर और फ्री बिजली के अलावा तीन नई योजनाओं के भी अब आपको फ़ायदा मिलने वाला है। तो कहाँ का, कहाँ के लोगों को यह फ़ायदा मिलेगा और कैसे आप भी उठा सकते हैं लाभ, इसकी पूरी जानकारी देंगे। आवेदन करते ही मिलेगा फ़ायदा। साथ ही साथ जल्द निपटा लें अपने सभी ज़रूरी काम। आठ दिनों तक बैंक होने जा रहे हैं बंद। आपका बैंकों से जुड़ा कोई काम काज है तो वो यहाँ पर अटक सकता है। आखिरकार कितने कितने दिनों तक और किस किस दिन बैंकों में छुट्टी रहेगी, ताज़ा जानकारी निकल कर आ रही है, अभी बताएंगे। साथ ही सरसों का तेल और रिफाइंड ऑयल हुआ सस्ता, जान लीजिए ताज़ा रेट। मार्केट से निकल कर आने वाले ताज़ा बाजार के भाव, आखिरकार कितने रुपए तक सरसों का तेल और रिफाइंड ऑयल सस्ता हुआ है, इसकी भी जानकारी देंगे।
वहीं गाय और भैंस खरीदने के लिए सरकार दे रही है इतने लाख रुपए का लोन, जानिए कैसे करवाना है आवेदन। साथ ही अगली बड़ी अपडेट, फसल सिंचाई के लिए अब हर महीने मिलेगी 2000 मुफ्त बिजली, किसानों को मिलेगी राहत। किसान अगर आप भी हैं, खेती बाड़ी करते हैं तो अब आपकी फसलों की सिंचाई के लिए सरकार ने यहाँ पर बिजली के बिल में छूट देने का फैसला किया है। तो कहाँ के लोगों को यह छूट मिलेगी, इसकी भी पूरी खबर आइए विस्तार से जानते हैं। इसके अलावा देश से निकल कर आने वाली हर एक महिला मजदूर, गरीब एवं श्रमिकों के साथ साथ स्कूल जाने वाले छात्र छात्राओं, पेट्रोल डीजल एवं रसोई गैस सिलेंडर से समेत कई और भी आपके फ़ायदे की एवं काम की खबरें हैं जिन्हें आप जरूर जान लीजिएगा। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबा लीजिए, बेल की घंटी को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए, वीडियो को भी लाइक करके शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो दरअसल आज की सबसे पहली बड़ी खबर, पान मसाला होने जा रहा है ज़बरदस्त महंगा, इस राज्य में सरकार ने किया है बड़ा ऐलान। जी हाँ, पान मसाला और तंबाकू उद्योग की तिकड़म के सामने सरकार का यहाँ पर एक बड़ा फॉर्मूला निकल कर आ रहा है। आप भी पान मसाला या फिर धूम्रपान करते हैं, शराब पीते हैं तो बड़ा झटका लगेगा, क्योंकि सरकार की तरफ से यहाँ पर टैक्स को दोगुना करने का फैसला लिया गया है। दरअसल बता दी जाए कि उत्तर प्रदेश में के उत्तर प्रदेश की राज्य सरकार की तरफ से इन सभी चीज़ों पर लगने वाला जो टैक्स है उसे अब दोगुना करने का फैसला किया है, जिसके बाद बीड़ी, गुटखा, शराब ये सभी चीज़ें अब यहाँ पर महंगी हो जाएंगी, दोगुने तक रेट बढ़ सकते हैं। वहीं अगली बड़ी खबर, बिजली बिल माफ़ी योजना का हुआ ऐलान, इस राज्य में उठा सकते हैं लाभ। जी हाँ दोस्तों, आपका भी बिजली का बिल बकाया चल रहा है तो झारखंड के जमशेदपुर में सरकार की तरफ से ऐलान हुआ है कि 30 जून तक आप बिजली का ब्याज माफ़ करवा सकते हैं। बिजली बिल पर अगर आपका यहाँ पर ब्याज काफ़ी ज़्यादा इकट्ठा हो चुका है और आप उसे जमा नहीं कर पा रहे हैं तो उपभोक्ताओं पर बिजली बिल के साथ साथ ब्याज को यहाँ पर सरकार माफ़ कर सकती है। लेकिन इसका फ़ायदा लेने के लिए आपको 30 जून से पहले ही पहले एक मुश्त समाधान योजना के तहत अपना बिजली का बिल भरना होगा। वहीं अगली बड़ी खबर, देश के इन राज्यों में स्कूलों को तत्काल रूप से बंद करने का हुआ ऐलान। कक्षा एक से लेकर आठवीं तक के सभी स्कूल होंगे बंद। जी हाँ, उत्तर प्रदेश से बड़ी खबर निकल कर आ रही है। दरअसल इन दिनों उत्तर भारत में काफ़ी चिलचिलाती हुई गर्मी पड़ रही है, जिसके बाद यहाँ का जनजीवन बेहाल हो चुका है। बढ़ती गर्मी को देखते हुए उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद की तरफ से स्कूलों में 20 मई से 15 जून तक का अवकाश घोषित कर दिया गया है। यानी कि दोस्तों ग्रीष्मकालीन अवकाश घोषित हो चुका है, जिसके बाद कक्षा एक से लेकर आठवीं तक के सभी स्कूल तुरंत के तुरंत बंद होंगे। साथ ही बारहवीं तक के स्कूलों को यहाँ पर भी बंद कर दिया गया है। हालांकि जो एक्स्ट्रा क्लासेस हैं या फिर स्कूल चाहें तो अपने मन मुताबिक बच्चों को यहाँ पर बुला सकते हैं।
इसके अलावा अगली बड़ी खबर, इस योजना में मात्र पचपन रुपये का करें निवेश, हर साल मिलेगा छत्तीस हज़ार रुपया। जी हाँ, केंद्र सरकार की एक ऐसी योजना निकल कर आ रही है जिसमें आप महज पचपन रुपये का हर महीने निवेश करते हैं तो आपको छत्तीस हज़ार रुपये सालाना मतलब कि तीन हज़ार रुपये महीने का मिल सकता है। दरअसल बता दीजिए कि प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के तहत असंगठित क्षेत्र से जुड़े कामगार एवं मजदूरों के लिए इस योजना की शुरुआत हुई है। योजना में आवेदन करवाने के लिए आपको कम से कम 18 और 40 साल के बीच की उम्र में बीच में होना चाहिए। तो आप तुरंत के तुरंत आवेदन करवाकर पचपन रुपये का निवेश हर महीने अगर करते हैं तो सालाना छत्तीस हज़ार रुपये की पेंशन मिल सकती है। वहीं अगली बड़ी खबर, मौसम विभाग की चेतावनी, कई जिलों में जारी हुआ येलो अलर्ट, आंधी और बारिश की जारी हुई है कड़ी चेतावनी। जी हाँ, मौसम विभाग की तरफ से बड़ी खबर आ रही है। मौसम को लेकर विशेषज्ञों एवं मौसम विभाग की तरफ से ताज़ा जानकारी दी गई है कि आने वाले चार से पाँच दिनों के लिए उत्तर भारत के कई ऐसे राज्य हैं जहां पर मौसम करवट लेने वाला है। दरअसल बता दीजिए कि बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवाती तूफान मोचा के बाद इन सभी राज्यों में अलर्ट जारी हुआ है। खासकर उत्तर प्रदेश के कई जिलों में तकरीबन 12 ऐसे जिले हैं जहां पर 22 से लेकर 26 तक, मतलब कि 22 मई से 26 मई तक आंधी और बारिश के आसार जारी हुए हैं। नेक्स्ट अपडेट, दस हज़ार रुपये के जुर्माने और आधार कार्ड बंद होने से बचाना है तो तुरंत करवाएं यह काम, नहीं तो लगेगा भयंकर जुर्माना। आपके भी पास अगर पैन कार्ड है, आधार कार्ड है और यह जरूरी काम नहीं करवाया तो अब आपका पैन कार्ड तो बंद ही होगा, साथ ही साथ दस हज़ार का जुर्माना भी लगेगा। दरअसल भाइयों और बहनों, बता दीजिए कि पैन कार्ड को अब यहाँ पर आधार कार्ड से लिंक करवाने के लिए अंतिम तारीख नज़दीक आ चुकी है, मात्र 45 दिनों का समय बचा है। इन 45 दिनों के अंदर अगर आपने अपने पैन कार्ड को आधार से लिंक नहीं करवाया तो दस हज़ार का जुर्माना तो लगेगा ही, साथ ही साथ पैन कार्ड भी निष्क्रिय हो जाएगा, जिसके बाद आप कोई भी ज़रूरी काम नहीं कर पाएंगे। और अगली बड़ी खबर, जल्द निपटा लें अपने सभी ज़रूरी काम, इतने दिनों तक बैंकों में होने जा रही है छुट्टी। दरअसल आपको बता दें, बैंकों से जुड़ा हुआ अगर आपका कोई भी ज़रूरी कामकाज है तो net banking, ATM, digital payment अगर आप इस्तेमाल करते हैं तब तो आपको कोई पेमेंट प्रॉब्लम नहीं होगी, समस्या नहीं होगी। लेकिन अगर आप बैंकों से जुड़ा ऑफलाइन माध्यम से कोई काम करवाना चाहते हैं तो तुरंत का तुरंत करवा लीजिए, क्योंकि दोस्तों बता दीजिए कि 28 मई तक यहाँ पर बैंकों में 8 दिनों की कुल मिलाकर छुट्टियाँ रहने वाली हैं, यानी कि आपका काम अटक भी सकता है। साथ ही अगली बड़ी खबर, सरसों का तेल और रिफाइंड ऑयल हो गया है सस्ता, जान लीजिए कितने रुपए तक गिरे हैं दाम। जी हाँ, सरसों तेल और रिफाइंड के दामों में 25 से 30 रुपए की कमी देखने को मिल रही है। बिहार से बड़ी खबर आ रही है, पिछले 3 से 4 दिनों में जहां सरसों तेल 25 से 30 रुपए प्रति लीटर सस्ता हुआ है, तो वहीं रिफाइंड ऑयल की कीमतों में भी लगभग 25 से 30 रुपए की कमी दर्ज की गई है, जिसके बाद सरसों का तेल 160 से घटकर 125, 130 रुपये प्रति लीटर पर चल रहा है। वहीं अगली बड़ी अपडेट, अब किसानों को सरकार देगी फ्री में यूरिया खाद और साथ ही डीएपी। यहाँ जाने कैसे उठा सकते हैं लाभ। सरकार की तरफ से दरअसल अभी अभी बड़ी खबर आई है, यूरिया खाद और डीएपी की दो बोरी किसानों को मुफ्त में मिलेगी। वहीं बढ़ती महंगाई को देखते हुए सरकार के द्वारा कुछ अन्य नई योजनाओं की भी शुरुआत किसान भाइयों के फायदे के लिए की गई है। बता दें, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में ये यहाँ पर दो दो बोरी डीएपी और यूरिया खाद को देने का ऐलान हुआ है। तो आप किस राज्य के निवासी हैं, कमेंट करके आप जरूर बताएं।